नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ News और मैं आपके साथ शहनीला दानी नजीब। हौसले से भरती ऊंची उड़ान, न कोई शिकायत न कोई थकान, यह बात बिल्कुल सटीक बैठती है IAS ऑफिसर Arti Dogra पर। उनका कद भले ही तीन फीट छः इंच का हो, लेकिन मेहनत और लगन के आगे बड़े-बड़े लोग भी बौने साबित हो रहे हैं। खुले में शौच से मुक्ति के लिए उनकी ओर से चलाए गए स्वच्छता मॉडल बन के बिकाणों की आज भी तारीफ होती है। इसके लिए प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से उनकी सराहना भी की गई थी। वहीं कोरोना वायरस के दौरान उनके द्वारा किए गए कामों की भी काफ़ी चर्चा रही। लोग उनकी निष्ठा और जज्बे को सलाम करते हैं और देखकर हैरान भी हैं और उन्हें प्रेरणादायी भी माना जा रहा है। आरती के पिता सेना में अफसर हैं और उनकी मां प्रिंसिपल है। आरती शुरू से ही पढ़ाई लिखाई के साथ खेल कूद में भी अव्वल रही। उत्तराखंड के देहरादून में जन्मी आरती साल 2006 बैच की IAS अफसर हैं। फिलहाल उन्हें राजस्थान की अजमेर की नई जिलाधिकारी के तौर पर नियुक्ति मिली है। इससे पहले भी वे एसडीएम अजमेर के पद पर पदस्थापित रह चुकी हैं। आरती को जन्म के समय कुछ शारीरिक दिक्कत थी, जिसके चलते उनका कद नहीं बढ़ सका था। इसी वजह से उन्हें शुरुआती दौर में लोगों की काफ़ी बातें सुननी पड़ी, मगर उन्होंने अपनी कमजोरी को अपनी प्रतिभा के आगे आड़े आने नहीं दिया और IAS अफसर बनकर सबकी बोलती बंद कर दी। आज पूरे समाज समेत देश भर में उनका नाम है। हर कोई उनकी मिसाल दे रहा है। अपने माता-पिता के भरोसे पर खरी उतरती हुई आरती ने दिल्ली के लेडी श्रीराम कॉलेज से इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएट की डिग्री हासिल की। छात्र संघ का चुनाव भी जीत चुकी हैं। पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम उनके काम की तारीफ भी कर चुके हैं। बचपन से ही भेदभाव का उन्होंने सामना किया, लोगों के द्वारा हंसी मजाक उड़ाया गया, यहाँ तक कि उन्हें बोझ भी कहा गया, लेकिन आरती ने अपनी लगन और मेहनत के बल पर आज यह मुकाम हासिल किया। बहरहाल आज की नारी का सफ़र चुनौती भरा ज़रूर है, पर उसमें चुनौतियों से लड़ने की हिम्मत आ गई है। अपने आत्मविश्वास के बल पर आज वह दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बना चुकी है। अभी तक के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए RJ News के साथ। नमस्कार।